तो दोस्तों आज था तीसरा और आखिरी दिन Paras defence and space technologies IPO का, और तीसरे दिन की समाप्ति के बाद यहाँ पर हमको दोस्तों रिकॉर्ड ब्रेकिंग नंबर्स देखने को मिले हैं सब्सक्रिप्शन के। क्यूआईबीज की बात करें देखिए 170 टाइम्स, एच एन आईज की बात करें 927 टाइम्स। This is unbelievable. सारे रिकॉर्ड दोस्तों यहाँ पर ध्वस्त कर दिए हैं एच एन आईज कैटेगरी में। 2020 के और 2021 का दोस्तों डेटा भी आपको मैं दिखाऊंगा, जहां पर सबसे ज़्यादा ipo जो सब्सक्राइब हुआ था उससे कई गुना ज़्यादा यहाँ पर Paras defence ipo subscribe हुआ है। अभी वो डेटा भी हम देखेंगे। रिटेल इंडिविजुअल्स की बात करें 112 टाइम्स, टोटल अगर देखें तो दोस्तों 304 टाइम्स यहाँ पर सब्सक्राइब हुआ है। और एप्लीकेशन वाइज अगर हम बात करें तो यहाँ पर 90 टाइम्स हमको सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है। मतलब हर 90 एप्लीकेशन में से एक अलॉटमेंट यहाँ पर मिलने वाला है दोस्तों। मतलब this is next to impossible की अलॉटमेंट यहाँ पर लगने वाला है। जिसका लग गया तो भैया वो प्रसाद चढ़ा देना गणेश जी को, और यहाँ पर आपकी लॉटरी लगने वाली है। तो ये हो गए दोस्तों सब्सक्रिप्शन के नंबर्स। अगर हम यहाँ पर अब बात करते हैं, यहाँ पर देखिए सबसे ज़्यादा एच एन आई कैटेगरी में कौन सा ipo subscribe हुआ था। सबसे पहले 2021 का डेटा देखते हैं। देखिए 2021 में, 2021 में अगर बात करें तो कई सारे ipo, आपको पता है दोस्तों लाइन लगी थी 2021 में। तो देखिए पारस डिफेंस यहाँ पर नंबर आ चुके हैं। एच एन आईज में देखिए एमी ऑर्गेनिक्स 154, चलिए तो बहुत कम है। Devyani two hundred thirty time, two hundred thirteen times, Rolex rings अच्छा हुआ था यहाँ पर 360 टाइम्स, और तत्व चिंतन देखिए 512 टाइम्स, और पारस कितना हुआ है 927 टाइम्स। ठीक है, G R infra 238 times, clean science 206 times, और श्याम मेटेलिक्स 339 टाइम्स, नज़ारा अच्छा खासा हुआ था 389 टाइम्स। और ये एच एन आई कैटेगरी के मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ, ठीक है। और Laxmi Organics 217 times, easy trip planners देखिए सिक्स थ्री एटी टू, एमटार हुआ था दोस्तों। देखिए एमटार मतलब ये भी दोस्तों एक डिफेंस से रिलेटेड कंपनी है, डिफेंस सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है, और इसमें भी हमको ज़बरदस्त सब्सक्रिप्शन देखने को मिला था, क्योंकि जो एक थीम चल रही है दोस्तों यहाँ पर आत्मनिर्भर भारत की, मेक इन इंडिया की, और डिफेंस सेक्टर पे जिस प्रकार एलोकेशन हुआ है तो डिफेंस सेक्टर काफ़ी उभरता हुआ सेक्टर यहाँ से नजर आ रहा है, जहाँ पर हम एक्सपोर्ट पे भी काफ़ी ध्यान दे रहे हैं। तो एमटार को भी इतना ही सब्सक्रिप्शन मिला था, क्योंकि एमटार दोस्तों कंपनी भी बहुत ज़बरदस्त है। मैं आपको जब मैंने ipo review किया था एमटार के बारे में आपको बताया था, देखिए 650 टाइम्स, लेकिन पारस को दोस्तों इससे भी ज़्यादा सब्सक्रिप्शन मिला है 927 टाइम्स। और उसके पीछे के रीजंस अभी इस वीडियो में हम बात करेंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगा, और यहाँ पर क्या रीजंस हैं वो भी मैं आपको अभी बताऊंगा कि क्यों ये इतना सब्सक्राइब हुआ है। पहले हम एक बार सब्सक्रिप्शन के नंबर्स देखते हैं। देखिए हेरनबा 271 टाइम्स और इंडिगो पेंट्स 263 टाइम्स, और जनवरी में आया था आईआरएफसी, ये तो चलिए इसको छोड़िए, ये तो बहुत ही कम सब्सक्राइब हुआ था। तो ये हो गए दोस्तों 2021 की लिस्ट। अब जब 2020 के चलते हैं, देखिए 2020 में एच एन आई में एंटनी वेस्ट हैंडलिंग बहुत कम हुआ था, मिसेस, मिसेस बैक्टर्स हुआ था 620 टाइम्स, मतलब ये अच्छा खासा सब्सक्राइब हुआ था मिसेस बैक्टर्स, और बर्गर किंग भी अच्छा सब्सक्राइब हुआ था। ये जितने भी क्यू एस आर वाले थे इनको अच्छा रिस्पॉन्स मिला है, अभी भी मिला है 2021 में भी 2020 में भी। मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स, तो ये था दोस्तों सेकंड नंबर का 678 टाइम्स।
और फर्स्ट नंबर पे पारस है और थर्ड नंबर पे अगर आप देखें तो एमटार आपको देखने को मिलेगा विद सिक्स सिक्स फिफ्टी टाइम्स। तो मझगांव यहाँ पर दोस्तों सेकंड नंबर पे है, जो जो 2020 में अक्टूबर में हमको ipo आता हुआ देखने को मिला था। एच एन ने यहाँ पर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया था और कैमकॉन को 449 टाइम्स यहाँ पर सब्सक्राइब किया था and happiest 351 times, Rossari biotech 239 times और S B I card H N I ने 445 टाइम्स। और उस टाइम तो सिचुएशन यहाँ पर ख़राब ही चल रही थी मार्च 2020 में, आपको पता ही है कोरोना वायरस के रिगार्डिंग। तो ये है दोस्तों लिस्ट 2020 की और 2021 को। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से बीट किया है एच एन आई सब्सक्रिप्शन में कैटेगरी में बात करें तो यहाँ पर, और इसके पीछे चार रीजन है दोस्तों क्यों इतना सब्सक्राइब हुआ है 304 टाइम्स और तीनों कैटेगरी में। तो यहाँ पर दोस्तों पहला रीज़न है कि एक तो बहुत ही छोटा ये इशू साइज़ है 170 करोड़ का, तो बहुत छोटा इशू साइज़ है, इसलिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा सब्सक्रिप्शन हमको आता हुआ देखने को मिला है। यह है पहला रीज़न, ठीक है, इशू साइज़ बहुत स्मॉल है इसका। सेकेंड रीज़न है यहाँ पर, अभी देखिए पास्ट में जो भी ipo आया था दोस्तों उसका रिफंड हम सबको मिल चुका है, सबका यहाँ पर रिफंड हो चुका है पैसा काफ़ी, और अच्छा ipo यहाँ पर पहले आया था। और दूसरा यहाँ पर आगे आने वाले कोई भी ipo ऐसे नहीं है जो अच्छे ipo आ रहे हैं। अभी रिसेंटली हमको कोई ipo ऐसा आता हुआ नहीं देख रहा जिसकी कोई फिक्स डेट हो चुकी है, कोई अच्छा इशू आता हुआ देखने को नहीं मिल रहा, इसलिए सारा का सारा पैसा दोस्तों यहाँ पर लगाया गया है। इसकी वजह से आप देखेंगे जो एच एन आईज हैं उन्होंने यहाँ पर फंडिंग भी, फाइनेंसिंग दोस्तों यहाँ पर फंडिंग उठाई गई है, मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पर पैसा उठाया गया है, ठीक है, यहाँ पर लेंडिंग हुई अच्छी खासी, यहाँ पर बोरोइंग, यहाँ पर बोरो किया गया पैसा और पैसा यहाँ पर लगाया गया है। और उसके पीछे का रीज़न है दोस्तों थर्ड रीज़न, और उसका वो है grey market premium. Grey market premium दोस्तों यहाँ पर बहुत ही धुआंधार चल रहा है और वो कितना है चलिए यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। तो ये थे दोस्तों तीन रीज़न जिसकी वजह से इतना सब्सक्रिप्शन हमको आता हुआ देखने को मिला है। तो आप देख पा रहे हैं दोस्तों 255 रुपीज़ का यहाँ पर ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है आज की डेट में, और इसका जो इशू प्राइस है दोस्तों, इशू प्राइस है इसका 175, तो उस पर दोस्तों यहाँ पर निकल के आता है ये 255 की बात करें तो यहाँ पर करीब करीब आप मान के चलिए 150%, जी हाँ दोस्तों 150% के यहाँ पर हमको लिस्टिंग गेन देखने को मिल सकते हैं अगर मार्केट कंडीशन ऐसी ही रही तो। यहाँ पर 150% आप समझ सकते हैं दोस्तों कितना खतरनाक है, मतलब 150% लिस्टिंग गेन तो अभी तक किसी भी ipo ने हमको यहाँ पर नहीं दिया। अगर ये दे देता है तो यहाँ पर एक रिकॉर्ड नंबर्स हमको ये देखने को मिलेंगे। तो जिसके भी यहाँ पर अलॉटमेंट आएगा उसकी लॉटरी लगने वाली है। मुझे लगता है ये ipo लिस्ट होने के बाद भी कुछ दिन तक अच्छा खासा परफॉर्म कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर एक हमको मोमेंटम देखने को मिलेगा और यहाँ पर जो बायर्स हैं वो एक्टिव होते हुए देखने को मिलेंगे बिकॉज ऑफ ये जो इशू है काफ़ी छोटा है, तो हमको यहाँ पर एक तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो आप मुझसे क्वेश्चन पूछेंगे क्या हमको इसमें लिस्टिंग डे के दिन बाय करना चाहिए? ये तो दोस्तों देखिए उसी दिन की सिचुएशन पे पता चलेगा, लेकिन अभी मैं इसमें कुछ नहीं कह पाऊंगा। लेकिन हाँ, जिसका भी अलॉटमेंट आता है डेफिनेटली ये जो है स्ट्रेंथ को राइड ये डेफिनेटली कर सकते हैं एक दो दिन के लिए।
तो ये हो गया दोस्तों यहाँ पर नंबर्स। अब यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताऊं, देखिए कंपनी चार सेगमेंट में काम करती है, डिफेंस एंड स्पेस ऑप्टिक्स, तो जिसमें देखिए इंफ्रारेड लेंसेज, यहाँ पर space cameras, large size optics और optical domes for missile system, metal mirrors, gyroscope, opto mechanical assemblies, defence electronics. ये है इसका इनका सेकंड सेगमेंट जहाँ पर रग्ड कंट्रोल सिस्टम, ये आपने ज़रूर देखा होगा, ये बड़ी मशीन आपने कई मूवीज़ में मिलिट्री जो बेस होते हैं उनमें ज़रूर देखी होगी, तो ये वो बनाते हैं। रग्ड डिस्प्लेज आप देख सकते हैं यहाँ पर। और इनका जो अदर सेगमेंट है वो है हैवी इंजीनियरिंग फॉर डिफेंस। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसे सेगमेंट या ऐसी चीज़ें बनाते हैं जहाँ पर दोस्तों मार्केट लीडर्स है, और चारों सेगमेंट में आप देखेंगे तो यहाँ पर कोई भी इनका कंपटीशन नहीं है। और इसको आपको दोस्तों डिटेल में समझना है तो आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा आपको, जो मैंने रिव्यू करा था इसका, उसमें मैंने बहुत ही डिटेल में इस बिजनेस मॉडल को समझाया है ताकि आप दोस्तों कन्विक्शन के साथ इसको होल्ड कर पाएँ। तो वो वीडियो आप जाके देखिएगा, आई बटन में लिंक दे दूंगा। तो ये है दोस्तों पूरा एनालिसिस यहाँ पर सब्सक्रिप्शन का, ग्रे मार्केट प्रीमियम का, और क्या है इसके पीछे रीजन, इतना सब्सक्रिप्शन क्यों हुआ है और आपकी क्या होनी चाहिए यहाँ पर स्ट्रेटेजी अगर अलॉटमेंट आता है तो। अलॉटमेंट नहीं आता है तो मैं अभी दोस्तों यहाँ पर कुछ भी आपको मैं सजेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि मैं खुद अभी कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन जब ये ipo आ जाएगा, एक बार लिस्ट हो जाएगा, उसके बाद डेफिनेटली इसको रिव्यू करेंगे क्योंकि ये प्रॉमिसिंग नजर आ रहा है, जैसे कि मैंने रिव्यू में भी आपको बताया था। तो उस वीडियो को जाके आप जरूर देखिएगा। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.